राजस्थान में जहां उपचुनाव को लेकर कांग्रेस बीजेपी दोनों पार्टियों की ओर से जीत के लिए तैयारियां तेज हो गई हैं, तो वहीं बीजेपी इस बीच अपने नेताओं को एकजुट करने में भी जुट गई है। ऐसा ही कुछ सोमवार को भी देखने को मिला, जब प्रदेश अध्यक्ष madan rathore बीजेपी के दिग्गज नेता राजेंद्र राठौर के घर उनसे मुलाकात करने पहुंचे। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं the Nagari news. Madan Rathore और राजेंद्र राठौर की इस मुलाकात के बाद प्रदेश की सियासत में चर्चा का दौर शुरू हो गया है। सियासी हलचल तेज हो गई है। बीजेपी में पिछले दिनों दिग्गज नेता राजेंद्र राठौर को लेकर काफी सियासी हलचल मची। बीजेपी प्रभारी राधा मोहन दास अग्रवाल की ओर से राठौर पर की गई टिप्पणी से जहां बीजेपी में विरोध उठा, वहीं कांग्रेस ने भी इस मामले में पार्टी को खूब घेरने की कोशिश की। सियासी गलियारों में इस मुलाकात को बीजेपी प्रभारी और राजेंद्र राठौर के बीच हुए मनमुटाव के बाद हुई सुलह से जोड़कर देखा जा रहा है। वहीं राजेंद्र राठौर ने मुलाकात की तस्वीर एक्स पर पोस्ट कर लिखा, आज सुबह जयपुर आवास पर पधारे भारतीय जनता पार्टी राजस्थान के प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद श्री madan rathore जी से शिष्टाचार मुलाकात की। इस दौरान उनके साथ प्रदेश और संगठन से जुड़े विभिन्न मुद्दों पर चर्चा हुई। अब सियासी गलियारों में यही चर्चा है कि बीजेपी में अब मनमुटाव ठीक हो गया है। madan rathore का राजेंद्र राठौर के घर जाकर मुलाकात करना कुछ यही संकेत दे रहा है। बताते चले, हाल ही में बीजेपी प्रभारी के बयान के बाद राठौर के समर्थकों में काफी गुस्सा देखा गया। हालांकि राठौर ने सोशल मीडिया पर आकर अपने समर्थकों से बीजेपी प्रभारी का विरोध बंद करने की अपील भी की थी। माना जा रहा है इसी के चलते प्रदेश अध्यक्ष राठौर ने राजेंद्र राठौर के घर मुलाकात कर सियासत को बड़ा संकेत दिया है। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।